तो दोस्तों, अगर आप भी आधार कार्ड से UPI registration के लिए इंतज़ार कर रहे हैं तो ये वीडियो आप ही के लिए है। फाइनली जितने भी बैंक हैं उन सब में आधार कार्ड से UPI registration को लेकर एक बड़ी अपडेट आ चुकी है और जो बैंक में आ चुकी है उस बैंक के बारे में भी आपको बताएंगे और बाकी के बैंक में कब आएगी इसको लेकर NPCI ने भीम ने हमें रिप्लाई भी किया है, तो डिटेल्स में आपको बताएंगे आज के इस वीडियो में। लेकिन सबसे पहले उन यूजर्स के लिए एक बात यहाँ पर बता देना चाहें जो नए हैं, जो कि अभी पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं, तो उनको बता दें कि कुछ दिन पहले ही NPCI ने लॉन्च किया था आधार कार्ड से UPI registration की फैसिलिटी, जहां पर आपके पास अगर डेबिट कार्ड नहीं है तो भी आप UPI registration कर सकते हैं और पैसे जो है UPI के ज़रिए ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। फिलहाल ये फीचर भीम ऐप में अवेलेबल है और भीम ऐप के लिए 296 वर्जन होना ज़रूरी है। और ऐसे में सारे बैंक में ये फीचर नहीं आई है, चूँकि धीरे धीरे सारे बैंक में ये फीचर इंटीग्रेट किए जा रहे हैं। और जो बैंक अब तक इस फीचर को प्रोवाइड करा रही है वो बैंक जो है सी लेटर से स्टार्ट होती है। जी हाँ दोस्तों, जितने भी बैंक में आई है ना वो सारे बैंक जो है सी लेटर से ही स्टार्ट होती है। अगर मैं बात कर लूँ तो Central Bank of India में ये फीचर आ चुका है, कॉस्मोस बैंक में ये फीचर आ चुका है, Canara bank में ये फीचर आ चुका है। अब चूंकि अब तक कॉरपोरेशन बैंक में भी आ गया होता, लेकिन कॉरपोरेशन बैंक जो है मर्ज हो चुका है यूनियन बैंक में, तो शायद इस वजह से इसमें नहीं आई है। तो अभी बात कर लेते हैं इसके अलावा बाकी के जो बैंक है, तो आप लोगों की क्वेरी आ रहे थे कि PNB में खासकर और SBI और bankofbaroda के ज़्यादा यूजर हैं, तो इन सब में कब आएगी आधार बेस्ड UPI registration की फीचर। तो फाइनली हमने यहाँ पर NPCI को यानी कि भीम को यहाँ पे जो भी है ट्विटर हैंडल वहाँ पे हमने ट्वीट किया कि बाकी के बैंक्स में हमें कब देखने को मिलेगी, और SBI के बारे में भी हमने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा है कि बहुत जल्द ही आपके बैंक में जो है ये फीचर दी जाएगी, धीरे धीरे करके सारे बैंक में ये फीचर आने वाले हैं। तो वैसे भी मैंने सारे यूजर्स को बता रखी है पहले से ही कि 15 मई तक जो है आपको सारे बैंक में आधार कार्ड से UPI registration की फीचर मिलने के चांसेस हैं। 15 मई तक जो है सारे बैंक में ये फीचर मिल जाएंगे और अभी से 10-11 दिन का वक्त बचा हुआ है, तो इन्हीं 10-11 दिन के अंदर कम से कम state bank of India, HDFC, bankofbaroda में ये फीचर आपको देखने को मिल सकते हैं। बाकी जैसे ही किसी और बैंक में आती है तो हम आपको ज़रूर बताएंगे। बाकी अगर आपका, अगर आप जो है आपका यहाँ पर अकाउंट अगर ग्रामीण बैंक में है दोस्तों, तो अगर आपका ग्रामीण बैंक कॉरपोरेशन बैंक सॉरी अगर आपका ग्रामीण बैंक जो है वो Central Bank of India या फिर Canara bank के द्वारा चलाया जा रहा है, अगर उसको स्पॉन्सर करती है ये दोनों बैंक, तो आप वहाँ पर ट्राई करिए, क्योंकि इन दोनों ही बैंक में आ चुकी है आधार बेस्ड UPI की फीचर। तो आपको चूंकि इससे लिंक है आपका अगर ग्रामीण बैंक, तो वहाँ पर भी आपको ये फीचर देखने को मिल जाएगी। चूँकि सारे बैंक्स के बारे में डिटेल प्रोवाइड कराना मुश्किल है, तो एक बार जाके अपने, अगर आपके पास कोई भी बैंक अकाउंट है ना, तो एक बार चेक कर लीजिए, हो सकता है कि किसी और बैंक में आ चुकी हो और मुझे नहीं मालूम हो, तो आप एक बार जाके अपने अपने बैंक में चेक करिए, किसी बैंक में आपका खाता है तो, और कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए कौन से बैंक का आपका अकाउंट है जिसमें ये फीचर अभी तक नहीं आई है।
और अगर आ चुकी है तो भी कमेंट सेक्शन में बताइएगा ताकि उसके ऊपर भी वीडियो बनाई जाए और बाकी यूजर्स को भी ये पता हो सके। तो ये थी एक important update Aadhaar based UPI registration को लेकर, जो कि जितने भी बैंक हैं उन सभी बैंकों में यहाँ पर भीम ऐप की तरफ से रिप्लाई आ चुकी है कि सारे बैंक्स में कुछ ही दिनों में बहुत जल्द ही ऐड कर दिए जाएंगे। तो बस ये थी एक urgent update Aadhaar based UPI registration को लेकर। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, दीजिए इजाज़त। Thank you.